मानव जीवन जो है या शरीर है, पांच तत्वों से बना है।
हाँ जी।
वायु, पंचतत्व, वायु, अग्नि, धरती, जल और आकाश।
पंचतत्व हाँ हाँ। हम्म। आकाश।
आप रामायण देखें, वायु, अग्नि, जल, धरती और आकाश।
हम्म। हम्म। आकाश।
वायुपुत्र हनुमान जी गए थे सीता के पास पता लगाने के लिए, उन्होंने पता लगाया। जल मार्ग से राम की सेना गई, अग्नि बाण से उन्होंने रावण का अंत किया था और लंका की धरती में अंगद ने पांव जमाया जिससे रावण का अहंकार हिल गया और आकाश मार्ग से वापस वो अयोध्या लौटे।
हाँ। वध किया। हम्म।
पांचों तत्व जीवन के।
तो <laughs> जय श्री राम क्या बात है। हम्म।
आप सोचें कि मेरे कुछ ऐसे नियम हैं दर्शनों के मामले में या ईश्वर के मामले में जिससे मैं कभी नहीं बदलता।
हम्म।
मैं अगर तीन बजे भी सुबह सोया हूं और मुझे साढ़े तीन बजे उठना है, चार बजे की फ्लाइट पकड़नी है, मैं दुनिया के किसी भी हिस्से में हूं, जब तक मैं अपनी पूजा नहीं कर लेता तब तक मैं निकलता नहीं, नहीं निकलता।
नहीं हूँ। हम्म।
मैं अपने जन्मदिन के दिन राजस्थान में अजारी जो मंदिर है वहां जाता ही, और बाला सती माता जिनका मैं भक्त हूं, तो साल के पहले दिन मैं आपको वहां मिलूंगा, दुनिया के किसी भी हिस्से में क्यों ना, साल के बहुत सारे दिन ऐसे हैं जब मैं वहां जाता ही हूं।
हाँ। हाँ।
तो ये तमाम चीजें हैं जो मेरी आस्था से जुड़ी हैं, क्योंकि देखिए ईश्वर जो है वो तो आपके साथ है सदैव।
हम्म।
एक, एक कहानी मुझे याद आती है, एक, एक व्यक्ति था जो एक सपना देखता था रोज कि सपने में उसे चार पांवों के निशान दिखते थे, दो खुद के और दो ईश्वर के।
हाँ हाँ बोलिए।
उसे लगता था ईश्वर मेरे सदैव साथ में है, ये मेरे पांवों के निशान है, ईश्वर के पांवों के निशान है, हमेशा मेरे साथ है।
हाँ।
एक बार बहुत तकलीफ में आया, बहुत परेशान हुआ, इतना दर्द, इतनी पीड़ा, इतनी दिक्कतें, और फिर सपना देखा उसे रात को तो उसे पांवों के दो ही निशान नजर आए।
हम्म।
तो वो रोने लगा और कहने लगा, ईश्वर परेशानियों के वक्त, पीड़ा के वक्त तुमने साथ छोड़ दिया, वैसे तो आप हमेशा साथ थे कि आपके दो पांवों के निशान मुझे हमेशा दिखते थे, आज आपके निशान है ही नहीं, आज मैं ही हूं बस यहां अकेला रह गया।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
तो ईश्वर ने मुस्कुराते हुए उसे कहा कि उसे ध्यान से देख बेटा, वो जो दो पांवों के निशान है ना वो मेरे ही हैं, तेरी तकलीफ के वक्त मैं तुझे हाथों में उठा के चल रहा हूं।
हाँ। हाँ। क्या बात
तो जो ईश्वर है वो सदैव आपके साथ है, और ये आस्था का एक ऐसा विषय है जो ईश्वर, जो मैं बहुत प्रबल आस्तिक व्यक्ति हूं तो मैं समझता हूं ईश्वर हमेशा साथ है।
हाँ।
ईश्वर साथ नहीं होता आनंद तो आप सोचें कि मैं गांव में पढ़ने लिखने वाला लड़का दस बाई आठ के रूम में तीन भाई बहन जहाँ ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट हुए लॉ की, वहां से निकल के आज आप सीएनएन पे मेरा interview कर रहे होते, ये सब चमत्कार ईश्वर का ही है।
हम्म।
ये उसने जो ऊपर एक स्क्रिप्ट लिखी हुई है ना, उसका कॉमा और फुल स्टॉप भी बदलता नहीं है, कभी नहीं बदलता।
नहीं है।
मैं प्रबल आस्तिक व्यक्ति हूं और जो कुछ है वो सिर्फ उसी का दिया है, वो नहीं है तो हम कुछ भी नहीं।
हम्म। हम्म। तो मैं आपसे जानना चाहता हूं क्योंकि आपने कहा एंड सिंस you से कि आप प्रबल आस्तिक रहे हैं बट आस्था एक निजी विषय है आपके लिए it's your personal thing.
जी Ji.
Why is Ram so integral to Bharat in every corner of Bharat? आप जोधपुर से आते हैं, मैं दक्षिण का रहने वाला हूं, हम अयोध्या में बैठ के बात कर रहे हैं, पर हम जहां जाएंगे कोई ना कोई अगला जो होगा वो राम उसका नाम में जुड़ा होगा, या फिर ग्रीटिंग का स्टाइल राम राम होगा, या कहीं ना कहीं राम तो रहेंगे।
जी। जी, आपके सवाल में सारे आपके जवाब छिपे।
हाँ, हाँ,
राम के बिना जीवन की कल्पना ही असंभव है, अकल्पनीय है। और राम स्वयं तो अवर्णनीय है।
हाँ,
राम को हम क्या वर्णन करेंगे, उनका, उनके बारे में क्या कहेंगे? मर्यादा हो तो राम, वचनबद्धता हो तो राम, भ्रातृत्व प्रेम हो तो राम, वीरता हो तो राम।
हम्म,
राम जीवन के किस हिस्से में नहीं है। तब मैं उस दिन वहां पे एक पंक्ति मैंने कही थी कि ये रामायण जो है हमारी श्रीमद् रामायण, जो हमारी रामायण है, कि ये कहानी नहीं है सिर्फ सात कांड की, ये कहानी है पूरे ब्रह्मांड की।
हाँ,
ये कहानी है हारते हुए अंधियार की। ये कहानी आपकी, मेरी, ये कहानी है सकल संसार की। क्योंकि वो सिर्फ कथा नहीं है, जीवन है।
हम्म,
राम के चरित्र को विनोद भट्ट हैं गुजरात के कथाकार, उनकी कहानी मुझे याद आती है, क्या अद्भुत उन्होंने लिखा।
हाँ जी, हाँ, हाँ,
देखिए, हमारी श्रुति परंपराओं में ये जो कहानियां हम सुनते रहे, जो कथाएं हम सुनते रहे, प्रसंग हम सुनते रहे, एक अच्छा मनुष्य बनने के लिए, एक अच्छा नागरिक बनने के लिए रामायण से बड़ा कोई काव्य हो नहीं सकता।
हो नहीं सकता जी,
आप क्या नहीं सीख सकते उसमें से।
जी,
तो विनोद भट्ट एक कथा कहते हैं कि जब भगवान राम लंका पे जा रहे थे और समुद्र पे सेतु बन रहा था, समुद्र पे पार करने की बारी आई तो नल और नील नाम के दो वानर, उन्हें वरदान कि वो शिला उठाएं, पत्थर उठाएं, उस पर श्री राम लिखे, उसे पानी में छोड़ दे और वो पत्थर तैर उठे।
हम्म, हाँ, हाँ।
इस तरह से सेतु बनने लगा। देखिए, बजरंगबली का भी आशीर्वाद है हमारे साथ।
<laughs> सुबह सर आया हमारे साथ <laughs> जी,
तो इस तरह से सेतु बनने लगा। अब यह खबर जब लंका तक पहुंची तो जनता में हाहाकार मच गया, लंका की जनता में। बोले जिस राजा ने हम पे हमला किया है, राजा राम ने, वो तो मायावी है, उनके नाम के पत्थर तैरते। वो रावण के पास गए, दरबार में कहने लगे कि हमारा क्या होगा। रावण ने कहा चिंता मत करो, आओ मेरे साथ।
हम्म,
रावण सारी जनता को लेके गए, दरबारियों को लेके गए, समंदर के किनारे लेके गए। उन्होंने एक शिला उठाई, एक पत्थर उठाया, उस पर रावण लिखा, उसे पानी में छोड़ा, वो भी तैर उठा।
हाँ,
अब जनता बेहद प्रसन्न, बोले हमारे राजा को भी ये कला आती है। जो अगली बात कहना चाहता हूं वो है राम का चरित्र, वो है श्री राम, वो है प्रभु श्री राम।
हाँ,
रावण ने पत्थर तैरा दिया अपने नाम का, लौट कर आए, हे मेरे प्राणनाथ, हे मेरे ईश्वर, बहुत अच्छी तरह जानती हूं कि तुम्हारे नाम के पत्थर तैर नहीं सकते, आखिर किया तो किया कैसे?
हाँ।
रावण की आंखों में आंसू आकर कहते, कहने लगा, ठीक कहती हो देवी, मेरे नाम के पत्थर नहीं तैर सकते। मैंने तो पत्थर उठाया, उस पर रावण लिखा, उसे पानी में छोड़ा और कहा तुझे श्री राम की सौगंध अगर डूब गया तो।
<laughs> क्या बात, क्या हम्म,
ये है राम का चरित्र, ये है राम। तो कैसे नहीं होंगे जीवन में राम? राम ही जीवन है, जीवन ही राम है।
पुत्र हो तो राम जैसा, भ्राता हो तो राम जैसा, योद्धा हो तो राम जैसा। राम जब चौदह बरस के वनवास के बाद लौट के आए तो सबसे पहले किससे मिले? माँ कैकेयी से।
हम्म।
किस लिए? भाई जो अपना बुरा करे उससे अगर आप मिलो तो आप प्रभु कहलाए। ये चरित्र कहाँ है? इसलिए जीवन में आप बिल्कुल, हम किसी को मिले तो राम राम,
हाँ जी।
हमारे नाम में राम, हमारे सब जगह सेतु सेतु राम है, राम है शिलाओं में, अक्षर अक्षर राम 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 हर विधाओं में।
हाँ।
राम कहाँ नहीं है? राम भाव है, प्रभाव है इस धरती पर ईश्वर का प्रादुर्भाव, राम भाव है, प्रभाव है इस धरती पर ईश्वर का प्रादुर्भाव है। राम नहीं सिर्फ एक शब्द है, राम अतीत, राम वर्तमान, राम ही प्रारब्ध है।
प्रारब्ध है, क्या बात है, वेरी वेल सेड। आपके लिए राम कौन है?
देखिए, ये बड़ा कठिन सवाल है, क्योंकि आप वात्सल्य जो मां का बच्चे के प्रति होता है उसको परिभाषित कर सकते हैं? नहीं।
हम्म।
आपका किसी से प्रेम परिभाषित कर सकते हैं? नहीं। आप भक्ति परिभाषित नहीं कर सकते। मैं उसे शब्दों में नहीं ढाल सकता कि मेरे लिए राम क्या है।
हम्म। हम्म।
मैं क्या कहूं कि मेरे लिए राम क्या है? वो तो ईश्वर हैं, हम हैं क्या इस ब्रह्मांड में? हम तुच्छ, हम अकिंचन है क्या? तो आप समझ लीजिए कि जीवन की, ये कहूँगा कि मेरा हर आभास, मेरी हर आस राम है, और मेरे लिए तो श्वास श्वास राम है।
क्या बात है, क्या बात है, वेरी वेल सेड कि मेरी हर आब, मेरा हर आभास और श्वास में राम है और मेरे हर श्वास श्वास राम है।
हर आभास और हर आस राम है, और मेरे लिए तो श्वास श्वास राम है। अभी देखिए मंदिर की घंटियाँ बज रही हैं, जहाँ से स्वर आ रहे हैं, कितना अच्छा वातावरण है, उस पर हम बातचीत कर रहे हैं।
<laughs> जी, ये सियाराम कुटीर ही सियाराम किला है जहाँ हम बैठे हैं झुनकी घाट पे।
जी, झुनकी घाट पर। जी
जी, तो मैं आपसे ये भी जानना चाहता हूँ कि पिछले आठ दस वर्षों में आप तो इतने साल आप कवि भी रहे हैं, आप आर्टिस्ट रहे हैं, आपने परफॉर्मेंस किया है और आप देश विदेश भ्रमण भी करते आए हैं, लोगों से संपर्क भी करते हैं।
जी।
तो पिछले आठ दस सालों में खासकर नरेंद्र मोदी जी के कार्यकाल में आपको लग रहा है कि चेंज समाज में भी आ रहा है, जहाँ हमारा रुझान वापस हमारी प्रथाओं पर, हमारी सभ्यता पर हो रहा है और कहीं ना कहीं ये इसे आप राम मंदिर और राम लला के विराजमान, पुनः विराजमान होने से देख रहे हैं।
निश्चित तौर पे देखिए, निश्चित तौर पे जब आपका अगुआ कोई व्यक्ति ऐसा हो जो आपकी संस्कृति को पुष्ट करने में बहुत विश्वास रखता हो, जो आपकी संस्कृति को महान मानता हो और उसके लिए आपकी संस्कृति सर्वोच्च हो, तो निश्चित तौर पे जो जो मशाल उठा के चल रहा है, जो हमें राह दिखा रहा है, जो नेतृत्व कर रहा है, जब वो संस्कृति के लिए इस कदर शिद्दत से कोई काम करता है तो निश्चित तौर पर नई पीढ़ी देखती है, सोचती है, सुनती है। आखिर समाज में प्रभाव जो आता है वो किन चीजों का आता है, हमारे आगे कौन है, वो क्या कह रहे हैं, क्या कर रहे हैं, तो निश्चित तौर पर इसमें कोई शक ही नहीं है कि संस्कृति के प्रति जो प्रतिबद्धता है नेतृत्व की वो अद्भुत है। और इसीलिए जो हमारी युवा पीढ़ी है वो हमारी संस्कृति के प्रति, क्योंकि मैंने देखिए कितनी बढ़िया बात है, एक जमाने में आप देखिए हम लोग जो है हम सबके परिधान भी जो है पश्चिमी हो गए, खान पान भी पश्चिमी हो गया।
जी।
तब कहीं एक जगह बोला था कि आदमी अपनी संस्कृति से क्यों इतनी जल्दी ऊब जाता है, अरे पश्चिम की तरफ मत भागिए, वहां जाके तो सूरज भी डूब जाता है।
डूब जाता है, क्या बात है।
और आज वो स्थिति है कि हमारा सूरज दुनिया भर में उग रहा है। आज भारतवर्ष के लिए पूरी दुनिया के अंदर जो सम्मान का जो भाव उत्पन्न हुआ है वो अद्भुत है, वो कमाल का है। 140 करोड़ लोगों की ताकत साहब, और आज हमारा जो अग्रसर है, जो हमारा नेतृत्व है, पूरी दुनिया में बोलता है, आंख से आंख मिला के जब बात करता है और कहता है कि हमारी संस्कृति महान है, जो निश्चित है। योग हमने दिया पूरी दुनिया को, आयुर्वेद हमने दुनिया पूरी को, शून्य अगर आर्यभट्ट नहीं देते तो आज ये धरती से चांद की दूरी क्या संभव थी?
हम्म।
नहीं था।
नहीं।
आस्था जो है दुनिया में देखिए, और ये हमारी परंपराएं तो सनातनी है, जिसका कोई जैसे कहते हैं ना हरि अनंत, हरि कथा अनंत ना आदि ना अंत, तो निश्चित तौर पे।
जी। ना आदि ना अनंत, हाँ हाँ। पर कहीं ना कहीं आपको लगता है कि इसको भुलाने की, इसको किसी तरह से टेलर मेड तरीके से एक पर्टिकुलर प्रारूप में पेश करने की कोशिश रही, खासकर एंटरटेन
मैं समझा नहीं, मैं मैं सवाल नहीं समझा।
जिस खुले मन से खुले दिल से हम कहें कि हाँ हम सनातनी हैं, we are proud of our roots, we are proud of our background, do you think that there has been an attempt to play that aspect down, कि उसको एक तरीके से एक secular form में जा for for the lack of a different word और better word.
जी। See, I, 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 I just don't know. The first of all, this word secular, no, that comes to me uh, with lots of questions.
हाँ वही तो।
With, with lots of questions. See, everybody has made its own definition of that, right? हर आदमी ने अपने फायदे के हिसाब से उसकी परिभाषा बना ली है। अब उसमें डाउन किया जाए, अटेम्प्ट किया जाए या डेलिबरेट किया जाए, ये मुझे नहीं मालूम, लेकिन हाँ निश्चित तौर पे कहीं ना कहीं ऐसा जरूर रहा होगा कि कहीं आदमी को ये कहते हुए गुरेज होने लगा होगा कि हाँ I am proud, लेकिन yes now we say that yes we are proud and we should say, why not.
हाँ।
Secularism एक तरफा नहीं होता ना,
जी बिल्कुल।
वो एक तरफा नहीं हो सकता, वो तो समान होता है और समान होना चाहिए। देखिए मैंने कहीं लिखा भी था कि यार तू, मैं हिंदू, तू मुसलमान, वो ईसाई, ये सिख, मैं हिंदू, तू मुसलमान, वो ईसाई, ये सिख, मेरे यार कभी तो सिर्फ हिंदुस्तान लिख।
हम्म। <laughs> क्या बात है, क्या बात है। हाँ।
तो ये जो भाव है, सेक्युलरिज्म जो है वो आप आदमी ने अपने अपने हिसाब से लोगों ने परिभाषाएं अपनी गढ़ ली, लेकिन हमें गर्व है कहते हुए कि हम, हमें अपनी संस्कृति में गर्व क्यों नहीं होना चाहिए भाई, क्यों नहीं? और सनातनी परंपरा है जिसका ना कोई आदि है ना अंत है, अद्भुत है हमारी परंपरा और मुझे अपनी परंपराओं पे बहुत गर्व है, मुझे अपनी आस्थाओं पे बहुत गर्व है, मुझे मंदिर की इन घंटियों पे बहुत गर्व है, मुझे मेरी आरती पे बहुत गर्व है, मुझे हमारे धर्म स्थल और पूजा स्थलों पे बहुत गर्व है।
हम्म। हम्म।
मैं आज राम के दर्शन करके आया हूं तो मैं बहुत गर्व महसूस कर रहा हूं।
हम्म। आप जब ये बात कर रहे हैं तो पीछे घंटियां बज रही हैं, तो ये अपने आप में एक कुछ <laughs> जी एक संकेत है ईश्वर का।
एक संकेत है ईश्वर का, ये एक अद्भुत संकेत है।
तो मैं आपसे जानना चाहता हूं कि ना मैं हिंदू तो मुसलमान, तो ईसाई तो सिख, यार मेरे कभी तू अपने आप को हिंदुस्तान लिख।
ठीक, हिंदुस्तान लिख, हाँ,
तो ये हिंदुस्तान और हिंदुस्तानी की परिभाषा क्या होगी? आ, हम्म।
जहां रहने वाला हर व्यक्ति, हर व्यक्ति, आप छोड़ दीजिए ना, हर व्यक्ति, आप मैं सब हिंदुस्तानी हैं।
हम्म।
इसमें परिभाषा में पढ़ने की क्या जरूरत है? अपनी धरती है, अपना देश है, हमारा कण कण रोम रोम प्राण प्राण इसमें बसते, बस।
हम्म। हम्म। और हर हिंदुस्तानी के लिए राम कौन है?
आराध्य है,
हम्म।
सर्वोच्च शक्ति है, हमारी शक्ति का केंद्र है, हमारी शक्ति के केंद्र का आस्था का परम बिंदु है।
हम्म।
राम तो अनंत है। रामायण आप देखें ना, क्या बढ़िया बात है। मानव जीवन जो है या शरीर है, पांच तत्वों से बना है, वायु, पंच तत्व, वायु, अग्नि, धरती, जल और आकाश।
हाँ जी, पंचतत्व, हाँ हाँ, हम्म। आकाश,
आप रामायण देखें, वायु, अग्नि, जल, धरती और आकाश।
हम्म। हम्म। आकाश,
वायुपुत्र हनुमान जी गए थे सीता के पास पता लगाने के लिए, उन्होंने पता लगाया। जल मार्ग से राम की सेना गई, अग्नि बाण से उन्होंने रावण का अंत किया था और लंका की धरती में अंगद ने पांव जमाया जिससे रावण का अहंकार हिल गया और आकाश मार्ग से वापस वो अयोध्या लौटे।
हाँ, वध किया, हम्म।
पांचों तत्व जीवन के,
तो <laughs> जय श्री राम, क्या बात है।
तो जीवन ही वही है, सब कुछ वही है
अब जब ये भव्य राम मंदिर बन रहा है, आपने देखा उसको जाकर, अभी जाकर थोड़ा?
जी। मैं अभी गया, जब मैं बहुत, मतलब मैं दर्शन कर रहा था और अभी थोड़ा सा झुरमुट सा हो गया था, तो बहुत ज्यादा रोशनी तो नहीं थी, लेकिन जो काम चल रहा है वो अद्भुत चल रहा है, वो नजर आ रहा है।
हाँ, हाँ। तो एक, एक, एक हिंदुस्तानी होने के नाते आपको क्या लगता है इसकी वजह से भविष्य हमारा कैसे बदलेगा? आपको लगता है this is going to change Bharat in a certain manner और पीपल?
से देश देश, आप घटना से देश को मत जोड़िए, ये तो देश की आस्था है ना।
हाँ।
और आस्था का जब इतना बड़ा केंद्र का निर्माण हो रहा है और पूरी दुनिया की निगाह उस पे है, और जब वो होगा तो फिर कुछ कहने की आवश्यकता नहीं है ना, वो तो चारों दिशाओं में ये बात तो है।
हम्म।
तो इस घटना से हम किसी चीज को जोड़ें वो एक अलग बात हो जाती है, लेकिन ये जो हो रहा है वो अद्भुत है, वो अनुपम है।
हम्म।